ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। Srimad Bhagavatam दूसरा कैंटो दसवां अध्याय का आज हम समरी करेंगे। और इस अध्याय में इसका अध्याय अध्याय का नाम है कि जो भागवतम है वो सारे प्रश्नों का उत्तर है। तो इससे पहले कई सारे प्रश्न पूछे गए थे, परीक्षित महाराज ने भी पूछे थे कि ये ये विराट रूप कैसे है, इस संसार में क्रिएशन कैसे होता है, और तो उन सारे प्रश्नों का उत्तर यहाँ पर आएगा। तो सबसे पहले इसमें इस अध्याय में हम सुनते हैं तीसरे से सातवें श्लोक में भागवतम के दस मुख्य कैटेगरी, हाँ, जो दस मुख्य टॉपिक जो भागवतम समझाता है वो क्या है। तो पहला है सर्ग, विसर्ग, स्थानम, पोषणम, मनवंतर, उति, ईशानुखता, निरोध, मुक्ति, आश्रय। ये दस <clears throat> मुख्य विषय हैं। सर्ग का मतलब है एलिमेंट्री क्रिएशन, क्रिएशन की बात कर रहे हैं, इस भौतिक संसार के क्रिएशन के लिए मैटर का आना, हाँ, यानी कि तत्वों का आना, elementary creation of sixteen items of matter. तो ये सोलह तत्व। फिर विसर्ग, विसर्ग में क्या होता है, <clears throat> जो मोड्स हैं, प्रकृति के जो गुण हैं, उनका आपस में मिश्रण होता है, इंटरेक्शन होता है। और इंटरेक्शन होने से ये जो सोलह बेसिक एलिमेंट थे उनके अंदर क्या होता है, उनके अंदर एजिटेशन होती है और अलग-अलग वैरायटी क्रिएट होती है। तो ये जो वैरायटी क्रिएट होती है वो किससे क्रिएट होती है, ये मोड्स ऑफ मटेरियल नेचर के इंटरेक्शन से ये क्रिएट होती है। तो इसको हम कहते हैं विसर्ग। सर्ग के अंदर एजिटेशन होता है तो विसर्ग बनता है। एजिटेशन किसके द्वारा होता है या मिश्रण किसका होता है, हाँ, तीन प्रकृति के तीन गुणों का। तो इस प्रकार से इसके बारे में बताया गया। उसके बाद में स्थानम, स्थानम है जो जगह है, ज्योग्राफी ऑफ द यूनिवर्स, ये संसार स्थान, हाँ, जहाँ पर ये सारा क्रिएशन होती है और ये सारी एक्टिविटीज़ होती है, जहाँ पे लिविंग एंटिटीज़ को एक स्थान दिया जाता है जहाँ पर आकर वो अपने आप को शुद्ध कर पाएँ और दोबारा से भगवान के धाम में जा पाएँ। तो ये वो स्थान है। ये स्थान हमें घर बनाने के लिए नहीं मिला था, बड़े-बड़े इटर्नली रहने के लिए नहीं मिला था। ये स्थान मिला है कुछ ऐसा करके करने के लिए जिससे कि हमारा जीवन शुद्ध हो जाए, हमारे सारे कर्मों के प्रतिफल समाप्त हो जाएं और हम भगवान के धाम में चले जाएं। उसके बाद पोषणम, स्थान बनाकर सर्ग और विसर्ग कर कर भगवान क्या करते हैं, छोड़ नहीं देते, भगवान पोषण देते हैं, अपनी कृपा देते हैं। हाँ, अपनी कृपा से सारी वस्तुएं प्रदान करते हैं।
जो भी हमें खाने पीने के लिए चाहिए। इतना ही नहीं, गुरु प्रदान करते हैं, शास्त्र प्रदान करते हैं, साधु प्रदान करते हैं, खुद आते हैं। तो ये भगवान की अहेतु की कृपा है। हाँ, इसके द्वारा वो पोषणम, पोषणम करते हैं जीवात्मा का। बहुत बड़ा विषय है अपने आप में, भगवान पोषणम कैसे कैसे करते हैं। तो ये सारे विषय बड़े बड़े हैं, पूरी भागवत इनको समझाती रहेगी। फिर मनवंतरा है, कैसे कैसे टाइम फैक्टर आता है, इसको अभी डिटेल में नहीं बताया यहाँ पर, टाइम फैक्टर को आगे जाके बताएंगे, बट हाई लेवल पे बताया कि ब्रह्मा जी का एक दिन और ब्रह्मा जी का जीवन, मनवंतर क्या है, मनवंतर कितनी, ब्रह्मा जी के एक दिन में कितने मनु बदलते हैं, और ये मनु हमें बताते हैं कि जीवन कैसे जीना चाहिए। हम्म? मनु संहिता, प्रभुपाद अक्सर मनु संहिता को कोट कोट करते हैं कि मनु संहिता क्या है। हम्म? तो ये जो मनु संहिता है ये हमें जीवन जीने के कायदे कानून बताती है। उसके ये हो गया मनवंतर। फिर आया उति, हाँ, कि हम मोटिवेशन, कार्य करने की इच्छा। तो यहाँ पर जीवात्मा पुण्य कर्मों में लग जाता है, सकाम कर्मों में लग जाता है, लेकिन वास्तविक उसकी कार्य करने का जो मोटिवेशन है वो होना चाहिए भगवान की प्रसन्नता, ये उसका रियल मोटिवेशन होना चाहिए। उसके बाद है ईशानु कथा। हाँ, ईशानु कथा में भगवान के ऊपर उनका, उनकी अलग अलग इनकारनेशन, हाँ, कैसे क्या क्या इस अलग अलग इनकारनेशन में वो क्या क्या करते हैं, अपने भक्तों के साथ क्या लीलाएं करते हैं, इसके बारे में तो आप देखते हैं भागवतम में बहुत बड़ा विषय है अपने आप में ईशानु कथा। उसके बाद निरोधा, हाँ, जिसमें कि लिविंग एंटिटी जो है महाविष्णु के शरीर में चली जाती है। जब संसार की वाइंड अप होता है, संसार का एनाइलेशन होता है, सृष्टि समाप्त की जाती है, उस वक्त जो जीवात्माएं भगवान के धाम में नहीं जा पाती हैं वो महाविष्णु के शरीर में चली जाती हैं, और जब दोबारा क्रिएशन होती है फिर आती हैं। और फिर मुक्ति, तो मुक्ति है नौवां। मुक्ति में मुक्ति क्या है? जब हम इस जन्म मृत्यु के चक्र से निकलते हैं, बार बार शरीर चेंज करने के प्रोसेस से निकल के भगवान के धाम में चले जाते हैं, वो मुक्ति है, और फिर कभी नहीं आते। और फिर है आश्रय, और इस प्रकार हम भगवान का आश्रय लेते हैं। भगवान आश्रय है हर वस्तु का, वही क्रिएशन करते हैं वास्तव में, वही मेंटेनेंस करते हैं, वही डिस्ट्रक्शन करते हैं, और वो परमात्मा और परम ब्रह्म के रूप में भी जाने जाते हैं। तो आश्रय, सुप्रीम शेल्टर। तो दस विषय मुख्य विषय पे भागवत में चर्चा करी जाएगी। लेकिन फिर आगे बताया गया आठवें और नौवें श्लोक में कि परमात्मा जो है, हम हमेशा ध्यान रखिए कि शरीर के अंदर केवल आत्मा नहीं है, शरीर के अंदर परमात्मा भी है, और आत्मा उस परमात्मा की शरण में ही वास्तव में ये सब कुछ चल पाता है, उसी के कारण ये सब कुछ होता है। अब जो है आगे डिटेलिंग थोड़ी और होती है कि ये विराट रूप कैसे कैसे ऐसा सृष्टि की रचना करता है, पहले कौन सा एलिमेंट, पहले क्या चीज़ आती है, फिर क्या चीज़ आती है, फिर क्या चीज़ आती है, इस सब के बारे में। तो सबसे पहले बताते हैं कि महाविष्णु किस प्रकार से आ, यूनिवर्स क्रिएट करते हैं। हाँ, महाविष्णु के बारे में आप जानते हैं, कारण सागर में वो लेटते हैं, अपनी सांस को छोड़ते हैं, शरीर के छिद्रों में से यूनिवर्स निकलते हैं, बहुत बड़े बड़े यूनिवर्स। और उसके अंदर फिर क्या होता है, उसके अंदर फिर गर्भोदकशायी विष्णु जाते हैं, जो कि नारायण भी कहलाते हैं। हाँ, वो उस जल में लेटते हैं लंबे समय तक और उस उनके अंदर से फिर ब्रह्मा जी निकलते हैं। तो इस प्रकार से बताया। और फिर जो है एक एक क्रिएशन कैसे आई उसके बारे में बताते हैं। सत्रहवें से तीस तीसवें श्लोक में हम सुनते हैं इस बारे में। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जब अपने को जानने की बारी आई, जैसे कि ब्रह्मा जी भी जानते हैं अपने बारे में, हाँ, तो उनको शब्द सुनाई देता है कि आप तपस्या कीजिए, तपस्या कीजिए, तपस्या कीजिए, है ना, कानों के द्वारा। तो सबसे इम्पोर्टेंट कान जो है हमारे, ये कान के ग्रॉस सेंस ऑर्गन उत्पन्न होता है। और कान के कान के जो देवता हैं वो है दिग देवता, और उसमें जो सेंस ऑब्जेक्ट है वो है साउंड, हाँ, तन्मात्र साउंड, और उसके बाद ग्रॉस एलिमेंट क्या है, ईथर, तो जो यानी कि आकाश, आकाश के थ्रू ही साउंड ट्रेवल करती है और कानों के द्वारा ग्रहण करी जाती है। तो इस प्रकार तीनों के कॉम्बिनेशन की आवश्यकता है यदि कुछ सुनना है, कुछ बोलना है, समझना है। तो मैं आपको क्यों बोल पा रहा हूँ, क्योंकि मेरे मुंह के आगे आकाश है। आकाश सिर्फ आसमान में नहीं है। अगर मेरे मुंह के आगे अगर पत्थर लगा दोगे तो आवाज़ सुनाई नहीं देगी आपको। <laughs> हम्म? तो ये आकाश है, यहाँ से आवाज़ ट्रेवल कर रही है। हम्म? और आपके पास कान है तो आप उसको रिसीव कर रहे हो। हम्म? तो ये ये साउंड, ईथर और कर्ण इस प्रकार निकलते हैं। उसके बाद आगे टू एक्सपीरियंस, हम टच का एक्सपीरियंस को मतलब कि समझ पाएँ कि कौन सी चीज़ मुलायम है, कौन सी हार्ड है, कौन सी गर्म है, कौन सी सर्द है। ये समझने के लिए हमारे को पास स्किन पैदा होती है और स्किन के जो देवता हैं वायु हैं, और यहाँ से जो तन मात्रा है यानी कि सेंस ऑब्जेक्ट, वो है टच। टच जो है स्किन से टच का तन मात्र पैदा होता है, और ये टच एयर के थ्रू, इसमें एयर जो है ग्रॉस एलिमेंट इसकी एयर है, क्योंकि साउंड को आप सुन सकते हैं लेकिन स्पर्श नहीं कर सकते, लेकिन एयर को आप स्पर्श कर सकते हैं। तो ग्रॉस एलिमेंट भी उसी सीक्वेंस में आ रहे हैं। तो स्किन है, हाँ, तो और उसके बाद में उसका जो ग्रॉस एलिमेंट है वो एयर है, क्योंकि एयर को, एयर में टच का भी फीलिंग है, ठीक है। अब आगे क्या होता है, उसके बाद देखने के लिए आंखें पैदा होती हैं, जिसके देवता हैं सूर्य, और इसके जो तन मात्रा है वो फॉर्म, क्योंकि देखेंगे किस चीज़ को, जिसका फॉर्म होगा, जिसका फॉर्म नहीं होगा उसको देख नहीं पाएंगे। जैसे कि हवा को आप देख नहीं पा रहे थे अब तक, तो पहले तो साउंड थी, साउंड को भी नहीं देख पा रहे थे, लेकिन साउंड को सुन पा रहे थे। हवा को देख नहीं पा रहे थे, हाँ, हवा को सुन भी पा रहे थे और महसूस भी कर पा रहे थे, तो त्वचा थी। अब देखने का जब अंग है तो इसमें इसको आप है ना, इस, इसको जो इस आई, इस जो फॉर्म है, इस फॉर्म को आप देख भी सकते हैं। इसके बाद जो ग्रॉस एलिमेंट है वो क्या है? फायर, अग्नि, जिसको देखा जा सकता है। उसके बाद खाने और पीने की जब डिज़ायर या ज़रूरत महसूस हुई तो तालु या जीभ पैदा हुई, जिसके देवता हैं वरुण, और इससे जो तन मात्रा है यानी कि सेंस ऑब्जेक्ट, इंद्रिय विषय, वो है टेस्ट। हाँ, और इससे जो ग्रॉस एलिमेंट आता है वो है वाटर, तो वाटर को टेस्ट भी करा जा सकता है, अपार्ट फ्रॉम अदर जो उसके अंदर पहले वाले गुण हैं। उसके बाद जब स्मेल करने की ज़रूरत महसूस हुई तो नासिका आई और उसके देवता हैं अश्विनी कुमार, और उससे जो तन मात्र यानी कि इंद्रिय के विषय आए वो आए स्मेल। और इसके जो साथ जो ग्रॉस एलिमेंट है वो है अर्थ, क्योंकि अर्थ के अंदर वो सारे पिछले एलिमेंट हैं का गुण है, यानी कि इसके अंदर साउंड भी है, इसके अंदर टच भी है, इसके अंदर फॉर्म भी है, इसके अंदर जल भी है, मतलब सॉरी जल कह रहे हैं, स्वाद भी है, और इसके अंदर सुगंध भी है। तो इस प्रकार से एक एक इंद्रिय आई, इंद्रिय के विषय आए और ग्रॉस एलिमेंट इस प्रकार लिंक्ड है आपस में। हम्म? फिर आगे चलते हैं। फिर भगवान की जब इस प्रकार से डिज़ायर हुई कि बोलने की कि बोला भी जाए, तो उसके लिए मुखम वॉइस हम आया, और इसके जो देवता हुए वो अग्निदेव हुए, और इससे क्या निकली? स्पीच एक्टिविटी निकली। उसके बाद एक्सपीरियंस सेंसेशन, सेंसेशन को एक्सपीरियंस करने के लिए त्वचा के ऊपर बाल दिए गए। सेंसेशन को एक्सपीरियंस करने के लिए त्वचा के ऊपर बाल आए, और इसके देवता बने महिरुहा, और इससे हमारी एक्सटर्नल इचिंग टच सेंसेशन हमारे अंदर आया। एक्टिविटीज़ करने के लिए हमारे पास हाथ आए, और इसके देवता बने इंद्र, और ये अलग अलग एक्टिविटी करी संसार में। और हिलने के, इधर उधर जाने के लिए हमारे पास पैर मिले, इसके देवता बने उपेंद्र, और ये इधर उधर जाने का काम करते हैं। उसके बाद संतान उत्पत्ति करने के लिए हमारे पास जेनाइटल्स आए, शिश्न, और उसके देवता बने प्रजापति, हाँ, जो कि संसार की वृद्धि करते हैं। उसके बाद वेस्ट निकालने के लिए शरीर से गुदा आया, गुदम, और इसके देवता बने मृत्यु यम मित्र, हाँ, और इसके इसने इवैक्यूएशन का काम किया। बॉडी बदलने के लिए, एक बॉडी से दूसरी बॉडी पैदा करने के लिए नाभि अंग आया, और मृत्युर उसके देवता आए। और खाने को खाने के लिए, आ, रखने के लिए, कंज्यूम करने के लिए पेट आया, और उसके देवता बने समुद्र। और पानी पीने के लिए भी आ, पेट हुआ, और उसके देवता बने देवता ऑफ रिवर्स एंड वेन्स के देवता। और उसके बाद कंटेम्पलेशन के लिए, क्रिएटेड ऑब्जेक्ट्स के लिए हृदय आया, और उसके देवता चंद्र बने। तो इस प्रकार से ये हाई लेवल में क्रिएशन को थोड़ा समझाया गया यहाँ पर। हाँ, उसके बाद में आगे बता रहे हैं कि आ, ये सब क्रिएट होने के बाद जो हम हम व्यक्ति है, जीवात्मा है, वो इन चीज़ों के प्रति इतना आसक्त हो जाता है कि वो असली पर्पस भूल जाता है और इन सारे अंगों से और इन सारे विषयों से को भोगने का प्रयास करता है। बहुत सुंदर क्रिएशन लगने लगती है। ऑब्वियसली आप देखें क्रिएशन कितनी सुंदर लगती है, है कि नहीं? लोग घूमने जाते हैं इधर उधर, कितना सुंदर प्रकृति दिखती है, तो हम प्रकृति को भोगने लगते हैं। हाँ, ये क्यों होता है? ये होता है हमारी फॉल्स ईगो की वजह से, क्योंकि हम भूल जाते हैं कि हम भगवान के दास हैं। हाँ, और हमारी इंटेलिजेंस काम नहीं कर पाती है, जो कि इंटेलिजेंस का काम, वास्तविक काम क्या है? हाँ, ये बताना कि ये सही है और ये गलत है। तो वो कमज़ोर पड़ने के कारण हम इस, इन सारे क्रिएशन को भोगने लगते हैं। हम्म? अब आगे और बताते हैं कि किस प्रकार से मेंटेनेंस डिस्ट्रक्शन होती है। तो यहाँ बताते हैं कि मेंटेनेंस के लिए भगवान विष्णु स्वयं कार्य करते हैं, जैसा अभी हमने डिस्कस किया था, वो सारी मटेरियल्स को सप्लाई करते हैं। वो न केवल हमारी ज़रूरतों को सप्लाई करते हैं, बल्कि ये भी इंश्योर करते हैं कि हम संसार में ज़्यादा दिन तक ना रहें। इसके लिए वो शास्त्र देते हैं, भक्त भेजते हैं, गुरु भेजते हैं, खुद आते हैं। उसके बाद डिस्ट्रक्शन के लिए भगवान रुद्र का रूप लेते हैं और संसार को एंड करते हैं, अलग-अलग समय पर वो होता है। और फिर ये सब जो है भगवान के भक्त बड़ा अप्रिशिएट करते हैं। भगवान के भक्त केवल यही अप्रिशिएट नहीं करते कि भगवान is a creator, is a destroyer, but भगवान के भक्त हैं वो सबसे अधिक अप्रिशिएट करते हैं, प्रसन्नता से बोलते हैं, ग्लोरीफाई करते हैं भगवान की लीलाओं के बारे में। तो भक्त केवल विराट रूप से अट्रैक्ट नहीं होते, बल्कि वो विराट रूप के प्रति ज़्यादा फोकस्ड होते ही नहीं है। जैसे हमने अर्जुन का एग्जाम्पल लिया, भगवान के भक्त तो भगवान की लीलाओं के प्रति अट्रैक्ट ज़्यादा होते हैं। हुँ? तो ये सारे कार्य जो अभी तक हमने डिस्कस किए, पैंतालीसवें श्लोक में बताया गया, ये भगवान डायरेक्टली खुद नहीं करते। इसको करने के लिए भगवान की बहुत सारी शक्तियां हैं जो इसको करती हैं, लेकिन होता सब भगवान की डायरेक्शन में ही है। तो उसके बाद कल्प, विकल्प, महाकल्प हमने डिस्कस किया, कैसे ब्रह्मा जी के बिगिनिंग डे ऑफ द, जब वो बिगिन करते हैं डे का, तो किस प्रकार से मटेरियल एलिमेंट्स तो पहले से ही होते हैं, क्योंकि मटेरियल एलिमेंट तो तब आ गए जब सृष्टि की रचना करी गई महाविष्णु ने। हुँ? तो उसको हम उसको सर्ग कहते हैं। वो सर्ग तो पहले ही हो गया, हाँ, लेकिन विसर्ग होता रहता है ब्रह्मा जी के हर हर दिन के शुरुआत में। तो विसर्ग हमने बताया था, विसर्ग मतलब जब इन मटेरियल एलिमेंट्स को लेकर अलग-अलग आकृतियां बनाई जाती हैं, अलग-अलग गुण इनके अंदर डाले जाते हैं, डिफरेंट फॉर्म्स बनती हैं। यानी कि स्टील, नट बोल्ट सब पहले से रखे हुए हैं, अब कोई अभी कोई कार बना ली, कभी कोई कार बना ली, हुँ? यानी कि मिट्टी का ढेर पहले से पड़ा है, उसके अलग-अलग सुराही घड़ा बना लिया गया, इस प्रकार। तो सर्ग पहले ही हो गया, यानी कि मटेरियल मैटर पहले ही क्रिएट कर दिया गया। ब्रह्मा जी हर दिन विसर्ग करते रहते हैं। हाँ, उसके बाद टाइम के बारे में भगवान ये बोला जाता है कि टाइम के बारे में हम बाद में बताएंगे, कैंटो तीसरे में बताएंगे, ग्यारहवें अध्याय में। अभी बस ये समझ लीजिए कि कैसे कैसे ये हाई लेवल पे होता है। और मेरे से पद्म कल्प के बारे में सुनिए। पद्म कल्प हमने सुना जिसमें वराह आए वरादेव, तो इसी कल्प में श्वेत वराह कल्प भी माना जाता है। तो पद्म कल्प की कुछ कथाएं सुनेंगे जो ये चल रहा है उसके बारे में बताएंगे। उसके बाद अचानक से जो है शौनक ऋषि इत्यादि विदुर जी के बारे में पूछने लगते हैं कि अच्छा हमने सुना है कि विदुर जी अपने घर छोड़ के चले गए थे, हाँ हस्तिनापुर क्यों छोड़ के गए थे, क्या हुआ था, और वो छोड़ के गए तो कहाँ गए, हमने सुना है वो मैत्री से मिले थे, तो मैत्री ऋषि से उनकी क्या बातें हुई, और वो जब उन्होंने घर छोड़ दिया था तो विदुर दोबारा से घर में क्यों गए, इन सब के बारे में जरा बताइए। तो सुत गोस्वामी कहते हैं मैं इन सब के बारे में तुम्हें आप बताऊंगा, ध्यान से सुनो, क्योंकि यही प्रश्न परीक्षित महाराज ने भी शुकदेव गोस्वामी से पूछे थे और मैं उसी को तुम्हारे सामने रिपीट करूंगा। सो बी अटेंटिव, कृपया ध्यान दीजिए। हम्म? हरे कृष्णा। श्रील प्रभुपाद की जय, ग्रंथराज Srimad Bhagavatam की जय।